शुरुआत करेंगे जबलपूर से मिल रहे एक बड़े अपडेट के साथ वेलकम होटल में ब्लास्ट हो गया है होटल के चौते फ्लोर इस्तित किचन में ब्लास्ट हुआ है जिसमें एक युवती की मौत हो गई है साथ लोग घायल है गैस पाइपलाइन टेस्टिंग के दुरान ये खादसा हुआ है जिला प्रश्वासन के अधिकारी मौके पर पहुँच गए है SDRF की टीम मलबा हटाने के काम में जुटी हुई है डॉक्टर मुहन यादव प्रदेश के मुक्यमंत्री इन्होंने मौवजे का ऐलान किया है प्रित्तक के परिजनों को 4 लाख रुपए की सहयता राश्य का ऐलान किया गया है जबकि घायलों को 50-50 घाशार रुपए की सहयता दी जाएगी पुलिस और फायर बिगेट मौके पर मौजूद है गायलों को स्पताल में भर्ती किया गया है तो एक बड़ा अपजेट आपको बता दें जबलपूर में होटल के चौथे फ्लोर स्थित किचन में ब्लास्ट हुआ है वेलकम होटल जहां पर यह हाथसा हुआ है अब शेक शर्मा फून लाइन पर जोड़े हुए है अब शेक बताएं कैसे हुआ यह हाथसा है आइटिसी ग्रोग का होटल है जो अभी निर्माना जीन है जबलपूर में है और जब उन्होंने टेस्टिंग के लिए गया उसी दोरान पाइप लाइन में ब्लास्ट हो गया जिसमें इंटर की सब्सक्राइब गिर गई उसमें दबकर एक 23 साल की जो यूटी है होटल की करवचारी बताई जा रही है उसकी मौत हो गई है जब कि अभी आच लोग घाल है जिन इनों को चार लाख रुपएगी आज पिक साहिता जेने का एलान मुक्समंट्री मौहन यादव ने किया उन्होंने जखना पर दुग वी जियक्ति किया और अभी मौके बन जिला प्रशाशन के अधिकारी मौजूद है उन्होंने रखना इस्टल का मौहना किया और सांसी ए इंस ठीम मौके पर है यह झालों किस्थिति कैसी है? और कितने लोग घाल है? जावलपूर के वेलकम होटल के चौते फ्लोर में किचन में ब्लास्ट हुआ है आट लोग घायल है एक युवती की जान भी चली गई है